कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सभी स्वस्थ होंगे। आज जो CBSE ने 21-22 में जो बच्चे बोर्ड के एग्जाम देंगे उनके लिए क्या-क्या चेंजेस किए हैं एग्जाम पैटर्न में, उसके बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं। आपको पता ही है पैंडेमिक की वजह से बहुत सारे चेंजेस किए गए पिछले साल भी, और नेक्स्ट ईयर जो बच्चे एग्जाम देने जा रहे हैं किस तरीके से उनके सिलेबस को डिवाइड किया जाएगा और किस तरीके से परीक्षाएँ ली जाएँगी, इसके बारे में कंप्लीट जानकारी आपको हम अब देने जा रहे हैं। सो कीप ऑन वॉचिंग, आप देखते रहिए। तो ये है पूरा डिटेल जिस तरीके से आपका क्राइटेरिया डिसाइड किया गया है 2021-22 के लिए, जिस तरीके से आपके एग्जाम होंगे। इसमें आपको देखेंगे किस तरीके से इन्होंने सिलेबस के बारे में बताया है, एग्जाम्स के बारे में बताया है। तो हम आते हैं फर्स्ट पॉइंट पे। फर्स्ट पॉइंट आप देख सकते हैं, पहली जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें इन्होंने बताई है, CBSE के सर्कुलर जो कुछ भी बताया जा रहा है that is according to the circular issued by CBSE। तो सबसे पहली चीज़ क्या कही गई है कि academic session to be divided into two terms with approximately 50% syllabus in each term. तो जो आपका एकेडमिक सेशन होगा वो आपका दो टर्म में डिवाइड हो जाएगा, first term and second term, और 50% सिलेबस उसमें दोनों में 50-50 आएगा। अब वो 50-50 कैसे डिवाइड होगा, that will be decided by CBSE। Experts of CBSE will take decision about it. Okay, then coming to the next point, the syllabus for the board examination 2021-22 will be rationalized similar to that of the last academic session to be notified in July 2021. इसमें आपका स्कूल को जो CBSE ने करिकुलम इशू किया होगा उसको फॉलो करना पड़ेगा, रैशनलाइज करके CBSE इशू करेगी, उसी को सब फॉलो करेंगे। फिर आपका प्रैक्टिकल्स, असेसमेंट, प्रोजेक्ट, इन सबको और अधिक फेयर बनाने का प्रयास किया जाएगा, सबके रिकॉर्ड मेंटेन किए जाएँगे। They will be main thing is कि जो भी काम हो रहा है that should be unbiased and fair, that should be in favour of the students. फिर हम बात करते हैं डिटेल्स ऑफ करिकुलम ट्रांजैक्शन। ये करिकुलम ट्रांजैक्शन की जो बात इसमें हो रही है, इसमें सेपरेटली आपका नाइन्थ टेंथ के लिए भी दिया है और इलेवेंथ ट्वेल्थ के लिए भी दिया हुआ है। आप इसमें देखेंगे नाइन्थ टेंथ के लिए क्या कहा गया है कि थ्रू आउट द ईयर तो आपका असेसमेंट वैसे भी होता रहता है, तो इसमें स्पेशली उन्होंने कहा है कि टर्म 1 एंड टर्म 2 ये तो होना ही होना है, टर्म 1 एंड टर्म 2 होगा। इसके साथ साथ 3 पीरियोडिक टेस्ट की बात कही जा रही है, along with 3 periodic test term 1 and term 2 होगा। और साथ साथ में आपके जो एनरिचमेंट प्रोग्राम था, पोर्टफोलियो से, प्रोजेक्ट से या स्पीकिंग लिसनिंग एक्टिविटीज से, ये सारी चीज़ें भी होंगी और इसका प्रॉपर रिकॉर्ड भी मेंटेन करके रखना पड़ेगा। ठीक है, फिर आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे हम इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ के लिए भी क्या कहा गया है, internal, internal assessment throughout the year होना है, लेकिन स्पेशली उन्होंने कहा है कि टर्म 1 और term 2 would include end of topic और unit test, exploratory activities, practicals, project. तो ये आपका जो मेन एम्फेसिस इसमें है टर्म 1 एंड टर्म 2 होगा।
Schools would create a student profile. Student profile create करना पड़ेगा स्कूल को। हर बच्चे का एक प्रोफाइल क्रिएट होगा जिसमें बच्चे के सारे रिकॉर्ड्स को इसमें डिजिटली मेंटेन करके रखा जाएगा और CBSE के द्वारा मांगे जाने पर इनको दिया जा सकेगा। और CBSE इंटरनल असेसमेंट को जो मार्क्स होते हैं इसको अपलोड करने के लिए पूरा फैसिलिटेट करेगी स्कूल्स को। Time to time guidelines will be divided और किस तरीके से सिलेबस को 50-50% डिवाइड करेगी CBSE, ये भी आपका CBSE गाइडलाइंस भी देगी। कैसे डिवीजन होगा सब्जेक्ट्स का ये भी बताएगी आपके जो सिलेबस का है। इसके साथ साथ समय समय पर आपको रिसोर्सेज के रूप में सैम्पल पेपर्स, क्वेश्चन बैंक्स और टीचर्स ट्रेनिंग प्रोग्राम, ये सारी चीज़ें भी आपको देती रहेगी CBSE, क्योंकि सिस्टम में चेंज हो रहा है तो इसकी वजह से CBSE टीचर्स को भी ट्रेंड करेगी और बच्चों को जो भी आपकी सामग्री है वो भी उपलब्ध कराने का काम करेगी। फिर हम देखते हैं term one examination. At the end of the first term the board will organise term one examination. अब ये इन्होंने कहा है कि फर्स्ट टर्म की समाप्ति पर बोर्ड एग्जामिनेशन करवाएगी टर्म वन। वो कब होगा? रफली इन्होंने कहा है कि वो आपका होगा नवंबर दिसंबर, ठीक है, नवंबर दिसंबर में आपका टर्म वन एग्जाम होगा। विंडो ओपन की जाएगी उसमें, ठीक है। Periods of four to six weeks of schools situated in different part of country and abroad. Dates for conduct of examination will be notified subsequently. तो चार से छः हफ्ते का समय दिया जाएगा। नवंबर से दिसंबर के बीच में 2021 में आपके टर्म एग्जाम्स कराए जाएंगे। The question paper will have multiple choice questions. ये आपको देखना है कि आपका फर्स्ट टर्म के बारे में क्या कहा गया है क्वेश्चन पेपर में। आपके MCQ multiple choice question होंगे, साथ में इसमें एमसीक्यू के साथ साथ क्या होगा, केस बेस्ड एमसीक्यू ये होंगे। दूसरा कैसे एमसीक्यू होंगे आपके, MCQs on assessment, assertion, reasoning. जैसे कि आप करते हैं ना, ये कथन है, ये कारण है, ये इसके स्पष्टीकरण है कि नहीं है, दोनों सत्य है, तो ये असर्शन और रीजनिंग वाले होते हैं जिसको करने में प्रायः आप गलती भी कर देते हैं। आपका अगर स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन एमसीक्यू आता है तो, तो आप आंसर लिख देते हो, जहाँ पे असर्शन और रीजनिंग वाले आते हैं वहाँ पे कभी-कभी गलत भी हो जाते हैं। तो अब आपको पूरी थॉरो डीप स्टडी करनी पड़ेगी। Duration of test will be 90 minutes approximately, तो लगभग 90 मिनट का आपका टेस्ट होने वाला है, ठीक है। और and will cover only the rationalise syllabus of term one, only approximately 50% of entire syllabus. तो एक चीज़ बिल्कुल क्लियर है, जितना सिलेबस आपका टर्म वन में आ जाएगा टर्म टू में वो नहीं आना है, टर्म टू वाला आपका टर्म वन में नहीं आना है, and that will be decided by CBSE। तो पहला आपने कहा कि 90 मिनट्स का एमसीक्यू होना है फर्स्ट टर्म में।
Question paper will be sent by CBSE. ये क्वेश्चन पेपर भी आपको कौन भेजेगा? MCQ CBSE along with marking scheme. The exams will be conducted under the supervision of the external center superintendents and observer appointed by CBSE. इसका मतलब जो आपका एमसीक्यू भी होना है उसमें क्या होगा, आपका एक्सटर्नल एग्जामिनर रहेगा। इसमें कुछ चीज़ें इसलिए भी ऐसी क्यों की गई हैं क्योंकि आपको मालूम है एन आपकी जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी अभी स्टार्ट की गई है, कुछ चीज़ें उससे भी ली गई, इसकी वजह से भी चेंजेस हैं इसमें, और पेंडेमिक तो एक आपका मुख्य कारण है ही है। तो इसमें आपके जो सुपर, आपके सुपरवाइजर्स होंगे आपके अपने स्कूल के नहीं होंगे, सुपरवाइजर्स दूसरे स्कूल्स के होंगे। तो ये एक चीज़ हो गई, सुपरवाइजर्स बाहर से होंगे। फिर नेक्स्ट इसमें क्या है, the responses of students will be captured और ओ एम आर। जैसे ऑब्जेक्टिव में आप करते हो ओ एम आर शीट भरते ना, वो सर्किल को ब्लैक करना, टिक करना, जैसे भी इंस्ट्रक्शंस होंगे आपके, ओ एम आर जो आपकी होगी उसको स्कैन की जाएगी और CBSE के पोर्टल पे उसको अपलोड भी किया जाएगा, ठीक है। एंड will be लिखा है ना साफ साफ कि CBSE पोर्टल पे अपलोड करेंगे, और alternatively may be evaluated and marks obtained will be uploaded by the schools on the very same day and this all will have to be done on the same day. सात को परीक्षा हुई है तो सात को ही अपलोड कर देना है उसमें, ताकि कोई भी किसी प्रकार की गड़बड़ी ना होने पाए। The final direction in this regard will be conveyed to schools by the examination unit. तो ये सब के बारे में जो फाइनल आपका डिस्क्रिप्शन है वो CBSE के पास ही है। वैसे भी CBSE के एग्जाम में पूरी डिस्क्रिशनरी पावर CBSE की ही है। तो एक चीज़ क्लियर हो गई, फिफ्टी पर, फिफ्टी परसेंट सिलेबस जो फर्स्ट टर्म में आना है, 90 मिनट्स का एमसीक्यू होना है और आपके ओएमआर को अपलोड किया जाएगा स्कैन करके। अब आते हैं टर्म टू पे। टर्म टू आपका क्या है, ईयर एंड एग्जामिनेशन है। पहले आपने क्या किया था, टर्म वन आपका कब होना था, नवंबर से दिसंबर के बीच में फोर टू सिक्स वीक्स के लिए आपका टाइम दिया गया था। Now when we talk about the second term then you can see second term के लिए क्या इन्होंने ड्यूरेशन टाइम दे रखा है। सेकेंड टर्म के लिए इनका जो समय दिया गया है वो आपका है March and April. Okay, March April का समय दिया जा रहा है। तो सेकेंड टर्म आप देख रहे हैं, इन्होंने कहा मार्च अप्रैल के आ, में होगा आपका। The examination would be held around March April 2022, क्योंकि मार्च अप्रैल का मतलब साल बदल गया। फिर the paper will be of two hours, वो आपका 90 मिनट्स का था। हम लोग पहले पेपर कैसे करवाते थे, तीन घंटे के करवाते थे। अभी आपका पेपर दो घंटे का होने वाला है and have questions of different formats. उसमें केस बेस्ड भी होगा, सिचुएशन बेस्ड भी होगा, open ended short answer long answer type. Open ended का मतलब जैसे हम लोग पहले भी शॉर्ट लॉन्ग आंसर्स लिखते थे उस तरीके के भी क्वेश्चन आंसर्स में आएँगे। In case the situation is not conducive for normal descriptive examination, अगर हमारी जो स्थिति है सामान्य नहीं हो पाती है तो क्या होगा, उस समय नॉर्मल डिस्क्रिप्टिव एग्जामिनेशन नहीं हो पाते, फिर 90 मिनट का MCQ based examination will be conducted at the end of term two also. तो पुनः आपका सेकेंड टर्म में भी 90 मिनट्स के एमसीक्यू ही कराए जाएंगे। Marks of the term two examination would contribute to the final overall result. ऐसा नहीं है कि टर्म वन के नंबर से कोई मतलब नहीं है, टर्म वन और टर्म टू के मिला करके ही आपके नंबर बनेंगे, ठीक है, दोनों के नंबर जोड़े जाएंगे। अब आप देखिए कि क्या क्या कंडीशंस, ये बहुत ज़रूरी है आपके लिए कि main four conditions are given. कब आपके एमसीक्यू होने हैं, कब आपके, आपके, अ, टू आवर्स का पेपर लॉन्ग आंसर वाला होना है। Coming to the first point, see पहला पॉइंट क्या है, in case the situation improves and the students are able to come to school. एक परिस्थिति सबसे बढ़िया कि अगर आपकी सारी चीज़ें ठीक हो जाती, बच्चे स्कूल आ जाते हैं, तो क्या होगा, board would conduct term one and term two. Board क्या करेगा, टर्म वन टर्म टू दोनों ही अपने स्कूल या सेंटर पे कराएगा and theory marks will be distributed equally between the two exams. ठीक है, एक कंडीशन ये हो गई। ये तब है जब everything will be fine, okay and you will be invited और call at the centres और your schools. ठीक, वन कंडीशन कि सब कुछ ओके है तो दोनों आपके टर्म स्कूल में होंगे। सेकंड पे हम आते हैं, in case the situation of the pandemic forces complete closure. एक में तो कंप्लीट ओके हो गया, एक कंप्लीट क्लोजर की बात कर रहे हैं कि बिल्कुल ख़राब परिस्थितियां हैं। कंप्लीट क्लोजर की बात में क्या करना है हमें, नवंबर दिसंबर 2021, इसमें कहा इन्होंने कि अगर कंप्लीट क्लोजर कह ले पहले टर्म में है, ठीक है, पहले टर्म में तो कंप्लीट क्लोजर है, लेकिन सेकंड टर्म में ठीक है। कंडीशन क्या है, दोनों नहीं बंद हैं। पहले टर्म में आपका नहीं हो पाता, हो सकता है दिसंबर तक स्थिति नहीं अच्छी हुई तो दिसंबर तक तो आपका एमसीक्यू का pattern ही फॉलो होगा, ठीक। और अगर आपका फिर मार्च अप्रैल तक आते परिस्थितियां सुधर जाती हैं तो उसमें क्या होगा आपका, फिर यहाँ पे आपका एग्जाम सेंटर पे होगा। Term one MCQ based examination would be done by students offline और online from home. In this case, जब आपका पहली टर्म में सिचुएशन सही नहीं है तब की बात है, ठीक है। In this case the weightage of this exam for the final score would be reduced. लेकिन अगर आप घर से परीक्षा दे रहे हैं तो आपके इन एग्जाम का जो वेटेज है वो हो सकता है रिड्यूस कर दिया जाए। And weightage of term two exams will be increase for declaration of final result. ये हो सकता है कि आपने घर से जो परीक्षाएं वेदर it is online और ऑफलाइन दी है फर्स्ट टर्म की, उसके वेटेज को रिड्यूस कर दिया जाए और आपके फाइनल एग्जाम के वेटेज को बढ़ा दिया जाए। कब? तब जबकि फर्स्ट टर्म आपने घर से दिया है और सेकंड टर्म आपने स्कूल या सेंटर से दिया है, ठीक। थर्ड कंडीशन क्या है, in case the situation of the pandemic forces complete closure of the school during March April 2022 but term one exams are held at school और सेंटर। हो सकता है एक महीने के बाद स्थितियां सामान्य हो गई, आपको स्कूल बुला लिया गया, आप स्कूल में हैं और आपके फर्स्ट टर्म एग्जाम्स जो है नवंबर दिसंबर के वो आपके स्कूल में कंडक्ट करा दिए गए, ठीक है। तो आपने फर्स्ट टर्म एग्जाम को क्या करा है, वो sorry first term exam आपने स्कूल में कर लिए, ठीक है, लेकिन फिर क्या हुआ, स्थिति खराब हो गई, आप देख रहे हैं बार बार रिपीट हो रही है जैसे कंडीशन, कभी डेल्टा है तो कभी गामा है, कभी अल्फा है, कभी बीटा है, so the situation is still not under control. तो if the situation becomes like this, अगर ऐसा होता है कि आपने टर्म वन को स्कूल में दिया, फिर जनवरी आते आते स्थिति खराब हो गई और टर्म टू को आपने घर से देना पड़ गया, तो result would be based on the performance of students on term one MCQ based examination and internal assessment. The weightage of marks of term 1 examination conducted by the board will be increased to provide year end result of candidate. ठीक है, चौथी कंडीशन आपकी क्या है, in case the situation the pandemic forces complete closure, किसी भी स्थिति में परीक्षा कर पाना संभव नहीं है और दोनों ही परीक्षाएँ आपकी कैसी होनी है, आपकी ऑनलाइन मोड में होनी है। तो इसमें ऐसा क्या होगा आपका, results would be computed on the basis of the internal assessment, practical project work and theory marks of term 1 and 2 exams taken by the candidate from home in case 10th and 12th class, subject to the moderation or other measures to ensure validity and reliability of the assessment. तो these are the four condition. Number 1 पे आपने क्या करा कि पहली कंडीशन क्या है इन्होंने कि अगर सब कुछ सामान्य हो गया, दोनों एग्जाम आपने स्कूल में आकर के दिए। दूसरी परिस्थिति में इन्होंने क्या कहा कि अगर ऐसा होता है कि आपने पहला एग्जाम घर से दिया टर्म 1, दूसरा एग्जाम आपने स्कूल में आके दिया, तो पहले एग्जाम के वेटेज को कम कर दिया जाएगा। तीसरी परिस्थिति आपकी क्या आती है कि पहला एग्जाम आपने स्कूल से दिया और दूसरा एग्जाम आपको घर से देने की स्थिति आ गई, यानी कि मार्च में स्थिति खराब हो गई, तो उसमें क्या होगा, उसमें वेटेज हमेशा उसी का बढ़ाया जाएगा जो आप सेंटर पे आकर के दे रहे हो। चौथी स्थिति क्या आ गई कि सब कुछ खराब चला, अप्रैल तक कंडीशंस जो आपकी हैं फेवरेबल नहीं हो पाई and both the examinations term 1 and term 2 घर से देने पड़े, तो ऐसी स्थिति में CBSE आपको फिर से एक गाइडलाइंस इशू करेगी और आपको उसके हिसाब से मॉडरेशन पॉलिसी के बारे में भी बताएगी। So this was all about the examination which will be held in 2021 and 2022. I hope now you will not have any problem. आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। अगर फिर भी कोई डाउट आपको होता है, you can ask in comment section. Okay, thank you for watching.